नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Navtej TV में। मैं हूं आपके साथ हर्षदा जोशी। अंतर्राष्ट्रीय समरसता मंच भारत भूटान विश्व बंधुत्व समरसता शिखर सम्मेलन 2024 भूटान में आयोजित किया गया। बता दें कि समरसता शिखर सम्मेलन द्वारा आयोजित bharat bhutan samrasta ratna अवार्ड 2024 का डेलिगेशन भूटान से राजधानी जयपुर पहुंचा। जयपुर पहुंचने के बाद डेलिगेशन Navtej TV कार्यालय पहुंचा, जहां Navtej TV के Editor in Chief rohit tiwari को bharat bhutan samrasta ratna अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया। अंतर्राष्ट्रीय समरसता मंच 22 देशों के नैतिक समर्थन के साथ भारत, नेपाल, भूटान जैसे कई देशों में मैत्री संबंध को सुचारू रूप से स्थापित करने में प्रयासरत है। वहीं आपको ये भी बता दें कि bharat bhutan samrasta ratna अवार्ड 2024 नेपाल के प्रथम उपराष्ट्रपति न्यायमूर्ति परमानंद झा, भूटान सरकार के पूर्व प्रधानमंत्री किंजोंग दोरजी, भूटान सरकार के कैबिनेट मंत्री बुद्धिस्ट धर्मगुरु रिनपोछे सांगे दोरजी की अनुशंसा के बाद ये सम्मान दिया गया। तो वहीं अंतर्राष्ट्रीय समरसता मंच के संयोजक महावीर प्रसाद टोडी ने Navtej TV के Editor in Chief rohit tiwari की प्रशंसा करते हुए उन्हें शुभकामनाएं दी। आइए आपको सुनवाते हैं भूटान से आए डेलिगेशन ने भारत भूटान समरसता अवार्ड सम्मान देते हुए क्या कुछ कहा।
विशेष सलाहकार महामहिम प्रथम उपराष्ट्रपति नेपाल सरकार न्यायमूर्ति परमानंद झा से हूँ मैं। 2010 से उनका सानिध्य है और अंतर्राष्ट्रीय समरसता मंच का मैं एक संयोजक हूँ। अभी हम लोग जी ट्वेंटी टू bharat bhutan समरसता सांस्कृतिक समन्वय सम्मेलन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर थिम्पू भूटान में आयोजित किया गया था और उस सम्मेलन में हमारे जो भूटान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं श्री किंगजम दोरजी और माननीय लोकनाथ शर्मा जो पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं और हमारे जो किंग हैं वहाँ के भूटान के, उनके जो राजगुरु हैं, भूटान के राजगुरु हैं रिनपोचे सांगे दोरजी, वो हमारे विशिष्ट मुख्य अतिथि के रूप में हमारे यहाँ आए थे। उस समय हमारे जो नव नवतेज जो मीडिया है उनका प्रस्ताव हमने लिया था सम्मान के लिए, तो उन्होंने अपना अभिनंदन पत्र पे साइन करके सम्मानीय श्री रोहित जी तिवारी जो एडिटर हैं इन चीफ Navtej TV जयपुर से हैं, उनका हम अभिनंदन करने के लिए आज अंतर्राष्ट्रीय समरसता मंच का एक सांस्कृतिक शिष्टमंडल यहाँ पहुँचा है। अंतर्राष्ट्रीय समरसता मंच से पिछले 40 सालों से भारत की प्रतिष्ठा, भारत की शक्ति, भारत के पंचशील सिद्धांतों को वैश्विक स्तर पर बढ़ाने के लिए, इसके साथ भारत और नेपाल की जो वैदिक कालीन संस्कृति है उसका पुनरुत्थान हो, भारत पुनः वैदिक कालीन जगत गुरु के आसन पर पदस्थापित हो, भारत को सुरक्षा परिषद में वीटो पावर के साथ स्थायी सदस्यता मिले और अयोध्या को संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय बनाया जाए। इस मिशन पे हम लोग यात्राएं, कार्यक्रम हम 22 राष्ट्रों में कर रहे हैं और हमारी जो कार्य योजना है 3300 दिवसीय कार्य योजना है, उसको 22 राष्ट्रों ने हमको नैतिक समर्थन दिया है कि आज अगर विश्व में शांति बनाना है तो भारत को सुरक्षा परिषद में सम्मिलित करना होगा।
अंतर्राष्ट्रीय समरसता मंच अवार्ड 2024 मिलने के बाद राजधानी जयपुर की मीडिया जगत से जुड़ी तमाम बड़ी हस्तियों ने editor in chief Rohit Tiwari को बधाइयां दी, तो वहीं अवार्ड मिलने की खबर से बधाई देने का तांता भी लगा रहा।
आज बड़ी खुशी की बात है कि Navtej TV कार्यालय में नेपाल और भूटान से चलकर एक डेलिगेशन पहुंचा, जिसकी अध्यक्षता महावीर प्रसाद टोडरी कर रहे हैं, जो कि नेपाल के उपराष्ट्रपति के सलाहकार भी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं आपका कि आपने इस सम्मान के लायक मुझे समझा और मैं वहां पहुंच नहीं पाया था, नहीं तो मैं वहां पहुंचकर भी ये सम्मान ग्रहण करता। लेकिन आप सभी का भारत के और इस वीरधरा Rajasthan पर बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि ये जो 20-22 देश आपके साथ जुड़े हुए हैं, इनके राजनयिक खबरों को प्रमुखता से Navtej TV जरूर दिखाएगा। और आगे हम कोशिश करेंगे कि भारत और नेपाल और भूटान, चूंकि ये हमारे पड़ोसी राज्य, पड़ोसी देश हैं और पड़ोसी देश होने के नाते एक दूसरा पड़ोसी मदद करता है, तो खबरों के माध्यम से यहाँ के कला एवं संस्कृति को, यहाँ के विचारक मंच को, यहाँ के लिटरेचर और साहित्य को खबरों के माध्यम से पूरे देश नहीं पूरे विदेश में ही इसको पूरे भारत के साथ-साथ पूरे विश्व में फैलाने का काम करेंगे।
नमस्कार।